नमस्कार friends, bpsc academy YouTube channel में आप लोगों का स्वागत है। आज का वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला फ्रेंड, और आज हम लोग बात करने वाले हैं bssc इंटर स्तरीय की जो नई वैकेंसी आई है, इसके लिए सबसे बेस्ट book कौन सी हो सकती है और किस प्रकार से अभी से तैयारी किया जाए ताकि इसमें अपने एक सीट सुनिश्चित किया जा सके। यह एक कंप्लीट वीडियो होने वाला है जिसमें हम लोग इसके पूरे syllabus को देखेंगे कि आखिर कहाँ से प्रश्न आते हैं। मैंने बहुत सारे ऐसे वीडियो देखे हैं जिसमें syllabus को केवल केवल ऊपर से बता दिया गया है, तो हम लोग यहाँ पे बात करेंगे कि आखिर उस syllabus में ऐसे आ क्या रहा है, क्या हमें पढ़ना है, क्या हमें छोड़ना है, कौन सा वीवीआई टॉपिक है, कहाँ पे हमें स्किप करना है, उसके बारे में हम लोग बात करेंगे, कौन सा बेस्ट book है और उस book को पढ़ना किस प्रकार से है, इसके बारे में भी हम लोग बात करेंगे, किस टेस्ट सीरीज को लगाना है। कंप्लीट एक रामबाण वीडियो साबित होने वाली है, तो वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट से जरूर देखिएगा। मेरी एक कोशिश रहेगी फ्रेंड कि थोड़ी सी वीडियो लंबे हो लेकिन उसमें सारे चीज़ों को हम लोग कवर करें, तो थोड़ा सा समय निकाल कर देखें। पांच लोग ही इस वीडियो को देखें लेकिन पांच लोगों के जीवन में इस वीडियो से परिवर्तन आना चाहिए। तो चलिए हम लोग अपने टैबलेट स्क्रीन पे चलते हैं और वहां पे सारे चीज़ों को विस्तार से देखेंगे। तो सबसे पहले अगर syllabus की बात करें फ्रेंड, तो यहाँ पे तीन खंडों से प्रश्न आते हैं। पहला जो खंड है वो खंड का का है, जिसमें आपको 50 प्रश्न आपको देखने को मिलेंगे। खंड खा से आपको 50 प्रश्न देखने को मिलेंगे और खंड ग से आपको 50 प्रश्न देखने को मिलेंगे। कुल टोटल आपको 150 प्रश्न देखने को मिलेंगे, जिसके लिए आपको 600 मार्क्स का आपका एग्जाम लिया जाएगा। अगर यहाँ पे समय की बात करें तो यहाँ पे दो घंटे 15 मिनट का आपको समय दिया जाता है। अगर निगेटिव की बात करें फ्रेंड, तो एक क्वेश्चन गलत करने पे आपके एक नंबर कटेंगे और यहाँ पे एक क्वेश्चन आपका चार नंबर का होता है, यानी कि अगर आप चार क्वेश्चन गलत करते हैं तो एक क्वेश्चन के बराबर आपका नंबर कट जाएगा। तो यहाँ पे अगर निगेटिव देखें तो एक बटा चार के आपका हिसाब हो जाएगा। अब चलिए देख लेते हैं कि आखिर प्रश्न कहाँ से आते हैं। तो खंड क में जो प्रश्न आते हैं फ्रेंड, वो मुख्य रूप से जीके और करेंट अफेयर से आपको प्रश्न देखने को मिलते हैं। जीके की अगर बात करें फ्रेंड, तो हिस्ट्री से आपका प्रश्न आता है, ज्योग्राफी से आपका प्रश्न आता है, पॉलिटी से प्रश्न आता है, इकोनॉमिक्स से आता है और जितने भी विविध तरह के जो जीके होते हैं बिहार से जुड़े हुए भी एक दो प्रश्न आपको देखने को मिलेंगे। इसके अलावा जो सबसे इंपॉर्टेंट है वो है भारत के पड़ोसी देशों का इतिहास। यह एक मुख्य इंपॉर्टेंट रोल निभाता है फ्रेंड। अगर आपने syllabus को ध्यान से देखा होगा bihar ssc के, तो bihar ssc परीक्षा में पाँच से छः नंबर तक के भारत के पड़ोसी देशों के इतिहास से यहाँ पे प्रश्न पूछे जाते हैं और यह एक मेजर रोल निभाता है, क्योंकि यह एक ऐसा टॉपिक है फ्रेंड जो आपको कहीं से भी नहीं देखने को मिलेगा। तो इसको कहाँ से पढ़ना है इसके लिए भी मैं बताऊंगा। दो से तीन घंटे में आपके पूरे पाँच से छः नंबर का आपका भारत का पड़ोसी देशों का इतिहास पूरा कंप्लीट हो जाएगा। एक भी क्वेश्चन आपका भारत के पड़ोसी देशों के इतिहास से नहीं छूटेगा। तो यहाँ पे अगर हम बात करें फ्रेंड, तो आखिर कितने प्रश्न आते हैं, तो हिस्ट्री से अगर बात करें तो हिस्ट्री से छः से सात प्रश्न, आठ प्रश्न तक आपको देखने को मिल सकते हैं। किसी किसी पेपर में मैंने दस प्रश्न तक देखे हैं। ज्योग्राफी से छः से सात आठ प्रश्न आपको देखने को मिल सकते हैं। करेंट अफेयर से आपको दस प्रश्न आपको देखने को मिल सकते हैं। इसी प्रकार से अगर बात करें पॉलिटी से, तो पॉलिटी से छः सात प्रश्न आपको यहाँ से भी देखने को मिलेंगे। इस प्रकार से आपको यहाँ पे प्रश्न देखने को मिलेंगे। भारत के पड़ोसी देशों के इतिहास से आपके पाँच से छः प्रश्न आपको यहाँ से देखने को मिल जाते हैं। तो ये आपका हो जाता है खंड का। अगर खंड खा की बात करें तो खंड खा में आपका जो पूछा जाता है वो मुख्य रूप से दो टॉपिक पूछा जाता है।
पहला तो आपका पूछा जाता है साइंस, साइंस से आपका 25 प्रश्न आता है और मैथ, मैथ से आपका आता है 25 प्रश्न। यहाँ पे साइंस और मैथ दोनों है वो बिल्कुल ही दूसरे परीक्षाओं से अलग पूछे जाते हैं। यहाँ का अगर आपने साइंस देखा होगा प्रीवियस ईयर BSSC का, इंटर लेवल का या BSSC सीजीएल दोनों की बात करें तो bihar ssc में जो साइंस पूछा जाता है फ्रेंड वो वन लाइनर नहीं पूछा जाता। यहाँ पे जो साइंस पूछा जाता है वो नाइन टेंथ, जो आपका नाइन टेंथ का बुक है जो आपको syllabus में दिया हुआ भी होगा कि नाइन टेंथ के साइंस से आपका साइंस पूछा जाएगा, तो यहाँ पे एज इट इज syllabus को फॉलो किया जाता है नाइन टेंथ का। तो अगर आप लूसेंट या कोई भी वन लाइनर अगर आप साइंस की बुक पढ़ते हैं तो वहाँ से आपको साइंस नहीं पूछा जाएगा, क्योंकि यहाँ पे फैक्ट नहीं पूछे जाते, यहाँ पे आपका कॉन्सेप्ट पूछा जाता है, उसको भी बताएंगे कि आपको कैसे पढ़ना है। अगर मैथ की बात करें तो यहाँ पे मैथ है वो बिल्कुल आपका अलग पूछा जाता है। यहाँ पे आपको एसएससी या रेलवे की तरह आपको यहाँ पे एडवांस मैथ नहीं पूछे जाते हैं, ना ही आपको ट्रिगोमेट्री पढ़ना है, ना ही ज्योमेट्री, आपको एडवांस मैथ नहीं पढ़ना है। तो यहाँ पे भी हम लोग देखेंगे कि आखिर कौन-कौन से मैथ के टॉपिक हैं जहाँ से हम अपना स्कोर बूस्ट कर सकते हैं। उसके साथ ही अगर बात करें फ्रेंड, जो अगला जो सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक आ जाता है और यहीं पर बहुत लोगों का मतलब, रिजल्ट बनाने में या रिजल्ट आपके ख़राब करने में दोनों में ये बहुत योगदान निभाता है, और वो है रीजनिंग। रीजनिंग एक ऐसा टॉपिक है फ्रेंड जिसको बहुत लोग हल्के में लेते हैं और इसी के कारण यहाँ पे निगेटिव होता है। अगर आपने देखा होगा, जो मेरे भी बहुत सारे मित्र थे जिनका सीजीएल में एग्जाम था या बहुत सारे जो ज्वाइन किए हैं bssc inter level में, उनसे भी मैंने बात की, तो अधिकतर जो निगेटिव होता है वो यहीं पे होता है। ये आपका एक ऐसा टॉपिक है, ये आपको डुबा सकता है या आपको उगा सकता है। अगर आपने यहाँ पे निगेटिव बचा लिया फ्रेंड तो एक बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल निभाता है। तो कहाँ से आपको रीजनिंग पढ़ना है उसके बारे में भी हम लोग कंप्लीट बात करेंगे और किस प्रकार से आप रीजनिंग में निगेटिव को कंट्रोल कर सकते हैं उसके बारे में भी हम लोग कंप्लीट बात करेंगे। साथ में हम लोग ये भी बात करेंगे कि आखिर रीजनिंग में कौन कौन से इंपॉर्टेंट टॉपिक है जहां से हर एक बार BSSC में प्रश्न पूछे गए हैं। तो वीडियो को थोड़ा सा समय निकाल कर देखें। तो सबसे पहले अगर खंड का की बात करें फ्रेंड तो ये मैंने कुछ बुक सजेस्ट किए हैं। आ, सबसे पहले अगर करेंट अफेयर की बात करें तो करेंट अफेयर से जैसा कि मैंने बताया 10 से 12 नंबर का आपका प्रश्न आता है और यहाँ पे मैंने जो आपको बुक सजेस्ट किया है वो सजेस्ट किया है एसपीडी का बुक। ये बुक आप देख सकते हैं। इस बुक की जो मेन खासियत क्या है फ्रेंड कि सबसे पहली बात यहाँ पे जो प्रश्न आते हैं वो बहुत ही पुराने पुराने आते हैं। जैसे मान लीजिए कि ये बुक एक साल के लिए है, लेकिन इसमें बहुत सारे ऐसे भी प्रश्न हैं, बहुत सारे आपको पुराने पुराने 2 साल के भी प्रश्न देखने को मिल जाएंगे। इसका बेनिफिट क्या होता है कि मान लीजिए आपने देखा होगा कि कई बार ऐसे कुछ प्रश्न आ जाते हैं जो बहुत ही पुराने होते हैं, तो वैसे प्रश्न आपको यहाँ से कवर हो जाएंगे। दूसरी जो खास बात यह है फ्रेंड कि यहाँ पे बहुत मतलब डेप्थ में नहीं दिया गया, उतना ही दिया गया है जितना मतलब ज़रूरी है, और थोड़ा सा इसको पढ़ना भी आसान हो जाता है। तो आप स्पीडी का जो ये करेंट अफेयर का बुक है इसको आप लोग फॉलो कर सकते हैं। इसके साथ ही इस बुक को आपको पूरा पूरा आपको पढ़ना है और इसके साथ ही एक आ जाता है इडुटेरिया का इडुटेरिया का आपको स्पीड करेंट अफेयर का आपको book पढ़ना है, लेकिन इसमें ध्यान रखिएगा ये book तो आपको पूरा पढ़ लेना है, लेकिन इडुटेरिया को आपको पूरा पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। इडुटेरिया के लास्ट में आपको 25-25 या 50-50 क्वेश्चन का एक सेट दिया हुआ रहता है, उसको अगर आप लोग पढ़ लेंगे तो आपको लगभग लगभग करेंट अफेयर आपका पूरा कंप्लीट हो जाएगा। इडुटेरिया मैं इसलिए पढ़ने के लिए बोल रहा हूँ फ्रेंड क्योंकि ये जो book है वो नेशनल स्तर पे आती है और यहाँ पे आपको बिहार के जो करेंट अफेयर है वो आपको देखने को नहीं मिलेंगे। अगर आप इडुटेरिया को साथ में पढ़ते हैं तो यहाँ से आपको बिहार भी पूरा आपका कंप्लीट हो जाएगा। तो ये दोनों book आपका करेंट अफेयर के लिए हो जाएगा। इसके साथ ही अगर हम जीके की बात करें तो जीके यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट रोल निभाता है। आप जीके के लिए दो book को फॉलो कर सकते हैं। पहला तो आपके लिए ये लूसेंट का book है। बहुत सारे लोगों को लूसेंट याद नहीं होता है फ्रेंड, और मेरे साथ भी यही हुआ था। मैंने अपने इसके चक्कर में दो से तीन साल बर्बाद किए थे। तो लूसेंट आपको कैसे पढ़ना है वो मैं बता देता हूँ। देखिए, अगर आप इस तरह से अगर आप लूसेंट को याद करने जाएंगे बाई पेज बाई पेज तो आप आगे पढ़ते जाएंगे और पीछे से आप लूसेंट को भूलते जाएंगे। इसका कारण क्या है फ्रेंड कि लूसेंट में बहुत सारा डाटा है। जब भी आप लूसेंट पढ़ें तो मान लीजिए आज आपने यहाँ से पढ़ा मौर्य साम्राज्य, तो मौर्य साम्राज्य अब जब पढ़ेंगे तो उसके साथ ये वाली जो लूसेंट की ऑब्जेक्टिव आती है इसको आपको साथ साथ करते जाना है। जब आप यहाँ से मौर्य साम्राज्य पढ़ेंगे तो मौर्य साम्राज्य के जो यहाँ से ऑब्जेक्टिव है उसको भी आपको करते चलना है। इससे क्या होगा फ्रेंड, पहला तो आपका ये बेनिफिट होगा कि आप मान लीजिए कि ये लूसेंट पढ़ रहे हैं तो इसमें बहुत सारे डाटा होंगे, उसमें आपको पता चलेगा कि आखिर यहाँ पे एग्जाम में पूछा क्या जा रहा है, एग्जाम के लिए कौन कौन से इंपॉर्टेंट है। दूसरी जो चीज़ क्या होगा कि जब आप थ्योरी और ऑब्जेक्टिव दोनों एक साथ पढ़ेंगे तो वो चीज़ें आपकी हमेशा के लिए याद हो जाती है और पढ़ने में भी वो चीज़ें आसान हो जाती है, मतलब प्रैक्टिस भी होता चलेगा और आपका वो चीज़ याद भी होता चलेगा। तो जब भी आप ये थ्योरी वाली book पढ़ें उसके साथ ही आप ये ऑब्जेक्टिव को भी कंप्लीट करते चलेंगे। इसके साथ ही बहुत सारे लोग स्पीडी को नहीं फॉलो करते हैं, लेकिन जो सबसे इम्पोर्टेंट है bihar ssc के, अगर आपने पेपर को देखा होगा तो मैंने बहुत सारे ऐसे प्रश्न देखे हैं फ्रेंड जो बिल्कुल आउट ऑफ syllabus होता है, वो सभी आपको स्पीडी में क्वेश्चन आपको देखने को मिल सकते हैं। और दूसरी जो स्पीडी की बेनिफिट ये होती है फ्रेंड कि यहाँ पे आपको निगेटिव से बचाता है। बहुत सारे ऐसे आसान आसान क्वेश्चन होते हैं जो हम जानते हुए भी निगेटिव कर देते हैं। इसका कारण क्या होता है कि हमने उस क्वेश्चन को मतलब जानते तो हैं लेकिन मतलब ऑप्शन में क्योंकि हम उस पर ध्यान नहीं देते हैं तो ऑप्शन में वो निगेटिव हो जाता है। तो आपको स्पीडी फॉलो करना है, ऐसा नहीं कि आपको स्पीडी का दो से पाँच पेज आपको पढ़ना है। आप डेली बेसिस पे कम से कम एक पेज आप डेली बेसिस पढ़िए। ये बहुत ही पढ़ना आसान होता है, इसमें बहुत सारे क्वेश्चन होते हैं वो रिपीटेड होते रहते हैं, तो ऐसा नहीं है कि आपको ये पढ़ने में बहुत ज़्यादा कठिन होगा। तो आप कम से कम एक पेज आपको स्पीडी का डेली बेसिस पे पढ़ना है, ये आपको निगेटिव से भी बचाएगा और जो क्वेश्चन आसान है वो भी आपको एग्जाम में कंप्लीट होते चलेंगे।
इसके साथ ही फ्रेंड बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट होंगे जिनको लूसेंट पढ़ना ही नहीं है, तो उनके लिए एक मैं book बता देता हूँ, ये आती है एन सी ई आर टी सार। इसको आप लोग ज़रूर से ज़रूर फॉलो कीजिएगा। अगर आप लूसेंट को पढ़ते हैं तब फिर आपको एन सी ई आर टी सार पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप लूसेंट को नहीं पढ़ते हैं फिर आपको ये एन सी ई आर टी सार पढ़ने की ज़रूरत है। इस book की जो मेन खासियत ये है फ्रेंड कि एन सी ई आर टी के पैटर्न पे बेस्ड है और बहुत ही कम क्वेश्चन दिए हुए हैं, तो उतना ही प्रश्न दिया हुआ है जितना इंपॉर्टेंट है। इसके साथ ही फ्रेंड अगर आप एन सी ई आर टी सार पढ़ते हैं तो भी आपको ये लूसेंट का ऑब्जेक्टिव पढ़ना बहुत ही ज़रूरी है, क्योंकि इसमें बहुत ही कम क्वेश्चन है। अगर आप इसको नहीं पढ़ेंगे तो बहुत ही मतलब डाटा कम हो जाएगा। तो दो book को आपको फॉलो करना है। अगर आप लूसेंट पढ़ते हैं तो ये आपका एन सी ई आर टी सार पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप एन सी ई आर टी सार पढ़ते हैं तो फिर आपको लूसेंट पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। दोनों में से आप किसी एक book को फॉलो कीजिए, क्योंकि यहाँ पे जीके का बहुत ही कम योगदान होता है। जीके में मतलब आप समझ लीजिए 10 से 12 नंबर आपका करेंट अफेयर से, आप 5 से 6 नंबर आपके भारत के पड़ोसी देशों के इतिहास से, तो बहुत ही कम क्वेश्चन आते हैं यहाँ से आपके जीके से। तो ये आपका हो गया। इसके साथ ही अगला अगर हम बात करें तो भारत के पड़ोसी देशों का इतिहास, यह एक ऐसा टॉपिक है फ्रेंड जो आपको bihar ssc में ही पूछा जाता है और इसके लिए मैं अपने डिस्क्रिप्शन में एक लिंक दे देता हूँ। लगभग 2 घंटे का एक वीडियो है, आप उस वीडियो को देख लीजिएगा। यूट्यूब पे ऐसे बहुत सारे भारत के पड़ोसी देशों के इतिहास से वीडियो पड़े हुए हैं और उसमें पूरा इतिहास ही पढ़ा दिया है, तो ऐसा कोई ज़रूरत नहीं है। अगर आपने bihar ssc के पेपर को ध्यान से देखा होगा तो वहाँ पे सिर्फ और सिर्फ जो ज़रूरत के डाटा है, जो भारत के पड़ोसी देशों के जो मुख्य डाटा है वो सिर्फ पूछा है। तो मैंने आपको 2 घंटे का एक वीडियो का लिंक दे दिया है, कम से कम आप उसको 3 से 4 बार आप जरूर देख लीजिएगा। इससे क्या होगा कि आप उस पूरे वीडियो के जितने भी, अ, जो क्वेश्चन है वो आपको याद हो जाएगा और उसके आप लोग नोट्स भी बना लीजिएगा ताकि आप लोग फास्ट उसका रिवीजन कर सके। तो ये आपका खंड का का हो गया। इसके साथ ही मैं बताना चाहूँगा जो आपका bihar ssc है वो एज इट इज़ एनसीईआरटी को फॉलो करता है। अगर आपने इस बार का bihar सीजीएल का जो पेपर होगा उसको अगर आपने देखा होगा तो बहुत सारे क्वेश्चन जो हैं वो उसके ऑब्जेक्टिव तौर पे एनसीईआरटी का पूछ दिया है। तो जो एनसीईआरटी के लास्ट में जो ऑब्जेक्टिव टाइप का जो क्वेश्चन आता है, अगर आपको कहीं से एनसीईआरटी अगर मिल जाए तो उसको भी आप लोग कंप्लीट करने की कोशिश कीजिएगा। मुश्किल से एक पेज में मतलब 5 से 6 ही ऑब्जेक्टिव रहते हैं, एक चैप्टर में 5 से 6 ऑब्जेक्टिव रहते हैं, तो मुश्किल से आप एक दिन में पूरा आप एनसीईआरटी को कंप्लीट कर सकते हो ऑब्जेक्टिव का। एनसीईआरटी आपको पढ़ने की जरूरत नहीं है, एनसीईआरटी के लास्ट में जो ऑब्जेक्टिव है उसको सिर्फ आप लोग कंप्लीट कर लीजिएगा। तो यहाँ से आपका खंड का हो गया और ये आपके 50 नंबर का पूरा था। इसके अलावा अगर खंड खा की बात करें तो खंड खा में आपका साइंस और आपका मैथ आ जाता है। अगर मैथ की बात करें फ्रेंड तो आप कोई भी book को फॉलो कर सकते हैं। अगर आपके पास आर एस अग्रवाल है तो भी आप उसको फॉलो कर सकते हैं। उसके अलावा अगर आपके पास सागिर अहमद है फिर भी आप उसको फॉलो कर सकते हैं।
सागिर अहमद मुझे थोड़ा सा बेस्ट लगता है फ्रेंड। अगर आप आर एस अग्रवाल पढ़ेंगे तो उसमें थोड़ा सा एक ये सब तरीके से मान के बनाया है और थोड़ा सा उसका जो मेथड है वो थोड़ा सा मतलब लेंदी लगता है। और यहाँ पे सागिर अहमद में थोड़ा सा चीज़ों को आसान भाषा में और थोड़ा ट्रिकी बेस्ड में आपको यहाँ पे क्वेश्चन देखने को मिलेगा। तो ये book आपको फॉलो करना है। इसके लिए मैं बता देता हूँ फ्रेंड, यहाँ पे आपको जो एडवांस मैथ है उसको आपको नहीं पढ़ना है। मुख्य रूप से जो आपको मैथ पे ध्यान देना है वो परसेंटेज पे ध्यान देना है, लाभ हानि पे ध्यान देना है, साधारण ब्याज के टॉपिक पे आपको ध्यान देना है, चक्रवृद्धि ब्याज पे आपको ध्यान देना है। इस तरह के जो दौड़ से संबंधित प्रश्न होते हैं वहाँ से आपको प्रश्न पूछे जाएंगे, नाप के जो प्रश्न होते हैं वहाँ से आपको प्रश्न पूछे जाएंगे। और एक चीज़ आप ध्यान दीजिएगा, परमुटेशन एंड कम्बिनेशन को आप लोग कंप्लीट करके जाइएगा। इसके साथ ही प्रायिकता से आपको प्रश्न पूछे जा सकते हैं, तो वो टॉपिक आपको यहाँ से सिर्फ आपको करके जाना है। एक बार आप लोग bihar ssc के syllabus देख लीजिएगा। bihar ssc के syllabus में जितने टॉपिक दिए हुए हैं मैथ के उतने ही आपको करके जाना है, बाकी आपको एडवांस से एक भी प्रश्न आपको नहीं पूछा जाएगा। तो ये आपका मैथ का हो गया। इसके अलावा मैं बताना चाहूँगा फ्रेंड, मैथ है वो पूरी तरह से प्रैक्टिस का चीज़ है। मैंने बहुत सारे वीडियो में बोल रखा है, रोटी और मैथ दोनों प्रैक्टिस का चीज़ है। मैं आपको कितना भी अच्छा book बता दूं, लेकिन जब तक आप इसे प्रैक्टिस नहीं करेंगे, जब तक आप खुद से सीखने की कोशिश नहीं करेंगे, दुनिया में कोई भी माई का लाल आपका नहीं है जो आपको मैथ सिखा दे। तो जब भी आपको कोई, मान लीजिए आपको चक्रवृद्धि ब्याज नहीं बन रहा है और आपको समझ नहीं आ रहा है, तो खुद से सीखने का कोशिश कीजिए। इसके साथ ही उसी दिन आप कोशिश कीजिए कि आपके पास कोई दोस्त हो या आप उस टॉपिक को यूट्यूब चैनल पे सर्च करके उसको पूरा कंप्लीट कर लेने की कोशिश कीजिए। क्योंकि अगर आप जीके पढ़ते हैं तो वहाँ से आने की श्योरिटी नहीं है, लेकिन अगर आप यहाँ पे एक मैथ की क्वेश्चन को छोड़ते हैं तो आप समझ जाइए कि आप पूरे टाइप को छोड़कर जा रहे हैं। तो आप जब भी आपको कोई दिक्कत हो उसको तुरंत यूट्यूब पर सर्च कीजिए और उसको वहीं तुरंत कंप्लीट करने की कोशिश कीजिए। इसके साथ ही अगर साइंस की बात करें तो साइंस यहाँ पे बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल निभाता है और साइंस यहाँ पे बिल्कुल अलग पूछा जाता है फ्रेंड। जितने भी तरीके के एग्जाम होते हैं उन सबसे यहाँ पे साइंस बिल्कुल अलग पूछा जाता है। साइंस आपको देखिए, ये नाइन्थ का साइंस है, ये टेंथ का साइंस है, यहाँ से आपको पढ़ना है फ्रेंड। मैंने अगर bihar ssc की बात की जाए तो bihar ssc एनसीईआरटी को इतना फॉलो कर सकता करता है कि लाइन बाय लाइन और साथ में ऑप्शन सहित इन्होंने एनसीईआरटी से क्वेश्चन को प्रिंट किया है। और ख़ास करके आपको ध्यान रखना है, एनसीईआरटी जब भी आप पढ़ेंगे तो उसके लास्ट में, जब भी आपका चैप्टर खत्म होगा तो उसके लास्ट में पाँच से छः क्वेश्चन ऑब्जेक्टिव के रहते हैं, तो उसको आप लोग जरूर कंप्लीट करिएगा। और इसके साथ ही एनसीईआरटी पढ़िएगा फ्रेंड, यहाँ से डायरेक्ट टू डायरेक्ट आपको प्रश्न देखने को मिलेंगे, मतलब एकदम हूबहू कॉपी पेस्ट का हिसाब है एनसीईआरटी के साथ bihar ssc में। और इसके साथ ही एनसीईआरटी पढ़िएगा तो बीच बीच में आपको कॉलम बना बना करके कुछ प्रश्न पूछे जाते हैं और वो सभी प्रश्न से डायरेक्ट टू डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा गया है। साथ में कॉलम बना करके जो डाटा दिया हुआ रहता है उसको भी आप लोग ध्यान देते हुए चलिएगा। तो एनसीईआरटी नाइन टेंथ का आप फॉलो कर सकते हैं। इसके साथ ही बताएं फ्रेंड, तो बहुत से लोगों को एनसीईआरटी नाइन टेंथ का थोड़ा सा टफ लैंग्वेज में है, पढ़ने में दिक्कत होता है।
लेकिन आपको इसको पढ़ना है। अगर आप इसे नहीं ही पढ़ना चाहते हैं तो आप नाइन टेंथ का भारती भवन का book पढ़ लीजिए। अगर आप भारती भवन पढ़ते हैं तो एज it is सारे आपको यहाँ से कॉन्सेप्ट तो आपको मिल जाएंगे, लेकिन फिर भी भारती भवन पढ़ने के बाद आपके इसके लास्ट में जो ऑब्जेक्टिव दिया हुआ है एनसीईआरटी का, वो आपको पढ़ना ही पड़ेगा। तो मैं तो आपको यही कहूँगा कि आप एनसीईआरटी को पढ़ लीजिए, बहुत ही कारगर साबित होता है bihar ssc के लिए। और यही वो चीज़ है जिसके कारण बहुत से लोगों को साइंस में अच्छा स्कोर नहीं हो पाता है, क्योंकि वो लूसेंट जैसे book को पढ़ते हैं या कोई भी वन लाइनर book को पढ़ते हैं तो यहाँ पे फैक्ट नहीं पूछा जाता है फ्रेंड, यहाँ पे कॉन्सेप्ट पूछा जाता है। तो ये आपका हो गया। तो यहाँ से आप जब आप एनसीईआरटी पढ़ेंगे फ्रेंड तो आपका फैक्ट कंप्लीट नहीं होगा। तो फैक्ट के लिए आपको इस book को फॉलो करना है। ये आपका आता है घटना चक्र का सामान्य विज्ञान, घटना चक्र पूर्वावलोकन के नाम से आता है। इस book की मेन जो खासियत ये है फ्रेंड कि आपको यहाँ पे मान लीजिए कोई क्वेश्चन दिया हुआ है, जैसे कि मान लीजिए कि आपको पूरा पूछा हुआ है जड़त्व के बारे में, तो जड़त्व कब ज़्यादा लगता है या कौन सा जड़त्व ज़्यादा होता है, इस तरह का मान लीजिए कोई क्वेश्चन पूछा हुआ है, तो यहाँ पे इन्होंने केवल आंसर नहीं दिया है, बाकी जड़त्व कैसे निकलता है, जड़त्व क्या होता है, वो सारा इन्होंने कॉन्सेप्ट दे दिया है। तो आप यहाँ से जब पढ़ करके इस book को जब आप लगाएंगे तो हर एक क्वेश्चन से आप एक नया कॉन्सेप्ट सीख सकते हैं। तो इस book को आप मिस मत कीजिएगा, ये book बहुत ही इंपॉर्टेंट है। और बहुत सारे इसमें न्यूमेरिकल के भी क्वेश्चन आते हैं, तो आपने अगर bihar ssc का पेपर देखा होगा तो इस तरह का वहाँ पे प्रश्न पूछे जाते हैं। तो ये आपको साइंस के लिए दो book मैंने बताया, ये आपका एनसीईआरटी हो गया और ये जो book आती है वो घटना चक्र पूर्वावलोकन की है। ये दोनों book आपके लिए बहुत ही कारगर साबित होगी। इसके साथ ही अगर खंड गा की बात करें तो खंड गा में आपका रीजनिंग आ जाता है और यह एक ऐसा टॉपिक है फ्रेंड जो आपको रिजल्ट बना सकता है या आपके रिजल्ट को ख़राब भी कर सकता है। अगर रीजनिंग की बात करें तो रीजनिंग में मुख्य रूप से जो टॉपिक पूछे जाते हैं वो दर्पण प्रतिबिंब, जल प्रतिबिंब आपका पूछा जाता है। इसके अलावा अगर हम बात करें तो ब्लड रिलेशन से भी आपको प्रश्न बहुत सारे पूछे जाते हैं। इसके साथ ही सिटिंग अरेंजमेंट से भी आपको कुछ प्रश्न देखने को मिलते हैं। आ, तो ये कुछ रीजनिंग के इंपॉर्टेंट टॉपिक हैं। कोडिंग डिकोडिंग से आपको प्रश्न देखने को मिलते हैं। तो एक बार आप bihar ssc का syllabus देख लीजिएगा, वहाँ से आप रीजनिंग के टॉपिक को मिला लीजिएगा। और रीजनिंग और मैथ दोनों आपका प्रैक्टिस का चीज़ है। ये कोई भी book इसके लिए कोई बहुत best book नहीं हो सकती है। आपके पास जो भी book है उसको आप लोग फॉलो कर सकते हैं। अगर आपके पास ये book है तो ये एक बहुत ही अच्छी book है। जैसे मान लीजिए कि कोई आपको रीजनिंग के टॉपिक में दिक्कत हो रहा है, जैसे मान लीजिए कैलेंडर में दिक्कत हो रहा है, जैसे आपको दर्पण प्रतिबिंब में दिक्कत हो रहा है, तो ये वाला आप लोग book ले सकते हैं। और यहाँ पे जिस भी टॉपिक में दिक्कत हो रहा है उस टॉपिक का आप क्वेश्चन को लगा लीजिए। इस पूरे book को बनाने की जरूरत नहीं है, पूरी book बहुत ही मोटी है, इतना आप लोग को पढ़ने की जरूरत नहीं है। जब आप टेस्ट सीरीज लगाएंगे तो टेस्ट सीरीज से ही आपका ऑलमोस्ट कंप्लीट हो जाएगा। तो जो टॉपिक आपका दिक्कत कर रहा है, जैसे मान लीजिए कि ब्लड रिलेशन या आपको जल प्रतिबिंब, कोई भी टॉपिक दिक्कत कर रहा है, तो आपको सिर्फ सिर्फ उसी टॉपिक को आपको यहाँ से लगाना है। तो इस तरीके से आप रीजनिंग को कंप्लीट कर सकते हैं।
और रीजनिंग और मैथ दोनों के लिए टेस्ट सीरीज बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल निभाता है। वहाँ से आपको डेली बेसिस पे आपको 50 रीजनिंग रिवीजन होगा और उसके साथ ही 25 मैथ रिवीजन होगा। तो अगर अभी से आप मान लीजिए 40 से 45 दिन भी टेस्ट सीरीज लगाते हैं तो मान के चलिए दो से हज़ार से अधिक आप रीजनिंग लगा लेंगे और एक से डेढ़ हज़ार से ज़्यादा आप मैथ लगा लेंगे, तो इतना इनफ होता है। उसके साथ ही अगर बात करें टेस्ट सीरीज के लिए, तो टेस्ट सीरीज के लिए अभी मार्केट में बहुत सारी टेस्ट सीरीज आती है। आप ये bihar ssc के लिए जो सेकेंड इंटर स्तरीय है इसके लिए किरण पब्लिकेशन की एक टेस्ट सीरीज आ गई है, तो इसको भी आप लोग लगा सकते हैं। बाकी अगर आप online test series लगाना चाहते हैं तो मैंने test book का नीचे लिंक दे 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 दिया है, वहाँ से जाकर के आप लिंक से आप test book ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं और वहाँ से भी टेस्ट सीरीज लगा सकते हैं। बिल्कुल नए पैटर्न पे वहाँ पे टेस्ट सीरीज ऐड कर दिए गए हैं। तो आप A double Y D S R code को लगा लीजिएगा। जब भी आप A double Y D S R code को लगाएंगे तो आपको 30 से 40 रुपये का आपको डिस्काउंट देखने को मिल जाएगा। तो वीडियो बहुत ही मेहनत से बनाया है, तो वीडियो आपको कैसा लगा आप हमें ज़रूर बताइएगा। वीडियो थोड़ी लंबी हो गई है क्योंकि मैंने हर एक चीज़ को बहुत ही विस्तार से एक्सप्लेन करने की कोशिश की। बाकी चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए इसी प्रकार के वीडियो के लिए, आपको आगे भी इसी प्रकार के वीडियो इस चैनल पे आपको देखने को मिलते रहेंगे। तो बस आज के लिए इतना ही। अगर कोई टॉपिक या कुछ मैंने आपको एक्सप्लेन किया है वो आपको अगर नहीं समझ में आया है तो आप नीचे कमेंट करके हमसे पूछ सकते हैं। निश्चित तौर पे मैं कोशिश करूंगा आपके कमेंट का रिप्लाई देने का। तो बस आज के लिए इतना ही, मिलते हैं किसी और वीडियो में। टेक केयर, धन्यवाद, बेस्ट ऑफ लक।